हेलो दोस्तों, my name is Ajay Chauhan. हम स्टार्ट कर रहे हैं Postpartum Hemorrhage, जिसे पीपीएच कहा जाता है। अगर क्वांटिटेटिव डेफिनेशन की जाए तो डब्ल्यू एच ओ के अनुसार जब more than five hundred M L blood का लॉस होता है during the birth of baby called PPH. तो एवरेज ब्लड लॉस कितना होता है? अगर वेजाइनल डिलीवरी है तो फाइव हंड्रेड एम एल, यदि सिजेरियन सेक्शन है तो वन लीटर, यदि सिजेरियन विद हिस्टेरेक्टोमी हो तो वन पॉइंट फाइव लीटर ब्लड का लॉस होता है। Depending upon the amount of blood तीन तरह से पीपीएच होता है। माइनर जिसमें less than one litre blood loss होता है, मेजर जिसमें more than one litre loss होता है, और सीवियर जिसमें more than two litre blood का लॉस होता है। टाइप, ये टाइप इंपॉर्टेंट है। प्राइमरी पीपीएच हो सकता है, सेकेंडरी पीपीएच हो सकता है। प्राइमरी पीपीएच वह है जिसमें ब्लड का लॉस विद इन 24 आवर होता है, और जो सेकेंडरी है उसमें ब्लड का लॉस 24 आवर के बाद टिल 12 वीक तक होता है। प्राइमरी पीपीएच दो तरह का होता है, एक है थर्ड स्टेज पीपीएच, जब प्लेसेंटा निकलता है उसके पहले जब ब्लड का लॉस होता है तो वो थर्ड स्टेज पीपीएच है, और प्लेसेंटा निकलने के बाद जो ब्लड लॉस होता है वो ट्रू Postpartum Hemorrhage होता है। ये दोनों ही का विद इन 24 आवर। अब अपन बात करें सेकेंडरी पीपीएच जो कि बियॉन्ड 24 our till 12 week होता है, जिसकी हम बात कर चुके हैं। जो प्राइमरी पीपीएच होते हैं उसके कॉज देखें तो इसे हम फोर टी से याद करते हैं। फोर टी क्या है? टी से है टोन। यदि यूट्रस एटोनी में चला गया तो Postpartum Hemorrhage होता है, ब्लड का लॉस होता है। तो टी से हो गया टोन, एक और टी हो गया टिश्यू, एक और टी हो गया ट्रोमा, एक हो गया थ्रोम्बिन। इसके बारे में हम पूरा पढ़ेंगे। तो सबसे मोस्ट कॉमन कारण क्या रहता है? जैसे एटोनी जो रहता है वो कॉमन कॉज होता है। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं टोन, एटोनी। एटोनी के भी कई कारण होते हैं। इसे याद रखने के लिए हमने एक निमोनिक बनाया है जो है गोमापा। गोमापा क्या है? ये एटोनी के कॉजेज हैं, जो कि जी से क्या है? ग्रांड मल्टीपेरा, जिसमें पाँच से ज़्यादा बच्चे हैं। O over distension of uterus किसमें हो जाता है? जैसे मल्टीपल प्रेगनेंसी है, पॉलीहाइड्रोएमनियोस है, या मैक्रोसोमिक बेबी है, इसमें क्या ओवर डिस्टेंडेड यूट्रस होता है जिसकी वजह से यूट्रस एटोनी में चला जाता है, उससे ब्लड लॉस होता है। आगे हमने एम से क्या क्या याद रखे? हमने एम से याद किया रहा माल न्यूट्रिशन, माँ माल न्यूट्रिशन में हो, माल फॉर्मेशन हो यूट्रस का, यूट्रस अच्छे से बना नहीं, और mismanage third stage of labour हो, थर्ड स्टेज ऑफ लेबर अच्छे से मैनेज नहीं करा तो भी ये कॉज हो सकता है पीपीएच का। आगे हमने किससे याद करा? ए, ए से मैंने याद करा, जैसे एंटीपार्टम हेमरेज। इंपॉर्टेंट बात, एंटीपार्टम हेमरेज एक कॉज है पीपीएच का, Postpartum Hemorrhage का कॉज एक एंटीपार्टम हेमरेज है। तो आगे अपना क्या जाएगा? पी, पी से हमने याद करा अलग अलग रीजन। पी से हमने याद रखा कि प्लेसेंटा की कोई दिक्कत हो गई, जैसे प्लेसेंटा एक्रीटा, परक्रीटा। पी से प्रेसिपिटेट लेबर हो सकता है, पी से प्रोलॉन्ग्ड लेबर हो सकता है। क्या हो सकता है? पी से प्रोलॉन्ग लेबर हो सकता है। अब हम बात कर रहे हैं ए, ए से हम क्या याद कर रहे हैं? जैसे एनेस्थेटिक ड्रग हो गई, जैसे ईथर या हेलोथेन, तो ये ड्रग आ जाएंगी। या फिर ए से एनीमिया भी हो सकता है।
आगे अगर अपन बात करें यू, यू से हमने क्या याद करा, हमने याद करा यूट्राइन फाइब्रोइड, इससे भी पीपीएच हो सकता है, इंपॉर्टेंट बात। तो मैंने कैसे याद किया, गो मा पा, गो से, जी से grand multipara, over distension of uterus, M से माल न्यूट्रिशन, एम से हो गया malformation of uterus, mismanage third stage of labour, antepartum haemorrhage. P से प्लेसेंटा की एनोमली जैसे accreta, percreta, precipitate labour, prolong labour, A से एनीमिया या फिर एनेस्थेटिक ड्रग, you से, यू से यूट्राइन फाइब्रोइड। अब हमने ये टी तो कंप्लीट कर लिया, एक और टी क्या है, ट्रोमा। सीधी सी बात है, ट्रोमा होगा तो क्या लॉस होगा ब्लड का। आगे ट्रोमा किसका, किस दौरान हो सकता है, एपिजियोटोमी, सिजेरियन सेक्शन, उस समय ट्रोमा हो सकता है। किसका ट्रोमा, वेजाइना का ट्रोमा हो सकता है, पेरिनियम का ट्रोमा हो सकता है, यूट्राइन रप्चर हो सकता है, इससे ब्लड लॉस होगा। आगे हम देखेंगे टी, एक और टी क्या हो सकता है, टिश्यू हो सकता है। टिश्यू जैसे कि यूट्रस में क्या रह गया, प्लेसेंटा रह गया और ब्लड के क्लोट रह गए बाय डिलीवरी के बाद, तो इससे ब्लड का लॉस होता है। आगे जाएगा टी थ्रोम्बिन, तो थ्रोम्बिन ब्लड कोगुलेशन के डिसऑर्डर हो सकते हैं। ब्लड कोगुलेशन के डिसऑर्डर जैसे आईटीपी हो गया, टीटीपी हो गया, हेल्प सिंड्रोम हो गया, इंट्रायूट्राइन डेथ। तो लास्ट टी अपना क्या था, टी से हमारा था थ्रोम्बिन, तो इसमें ब्लड क्लोटिंग डिसऑर्डर थे जैसे आईटीपी, टीटीपी, हेल्प सिंड्रोम, आईयूडी, ऐसी चीज़ें रहेंगी, कोगुलेशन डिफेक्ट रहेंगे जिसकी वजह से पीपीएच होगा। तो अब हम उसका मैनेजमेंट देख लेते हैं। पीपीएच के मैनेजमेंट के लिए हम ये चार्ट देखते हैं जिसे मैनेजमेंट पीपीएच का कैसे करते हैं। ट्रू पीपीएच, तो इमीडिएट, चूंकि पीपीएच का पेशेंट है तो immediately call for extra help और हम उसकी वाइटल को स्टेबल करेंगे। इसमें क्या कर देंगे हम टू आईबी लाइन लगा देंगे, वाइट बोर कैनुला लगा देंगे और ब्लड सैंपल लेंगे, उसकी क्रॉस मैचिंग करेंगे और साथ ही जिस समय ये कैनुला लगाए उसी समय two litre normal saline infusion शुरू कर देंगे और उस समय ही हम क्रॉस मैचिंग ब्लड की करेंगे और उस समय हम एक्स्ट्रा ब्लड टू यूनिट ब्लड हम एटलीस्ट होना चाहिए अपने को, उसको मंगवा लेंगे two litre two unit blood और टू लीटर अपन ने शुरू कर दिया इन्फ्यूजन। साथ ही साथ ब्लेडर फुल है तो कैथेटराइज करेंगे ब्लेडर को और pulse, BP, temperature, output, pulse oximeter सब वाइटल एवरी फिफ्टीन टू थर्टी मिनट अपने को करना है। अब हम देखेंगे कि यूट्रस को फील करेंगे, ये लिखा है feel the uterus by abdominal palpation. तो यदि हमें फ्लेवी मिला तो उसका कारण क्या हो सकता है, यूट्रस एटोनी में है, इसका मतलब फ्लेवी है। अगर वो यूट्रस हार्ड रिजिड होता है तो वो दूसरा रीजन हो सकता है, जैसे ट्रोमेटिक हो सकता है। अभी फ्लेवी है तो हम समझ गए यूट्रस एटोनी में है। हम सबसे पहले मसाज करेंगे, यूट्राइन मसाज करते हैं ताकि वो हार्ड हो जाए। साथ ही साथ मसाज के अलावा हम बाईमैनुअल कंप्रेशन कर सकते हैं और शुरू कर देंगे ऑक्सीटोसिन टेन टू ट्वेंटी यूनिट हम मिक्स कर देंगे 500 हंड्रेड एम एल नॉर्मल सलाइन में और 14 ड्रॉप पर मिनट के हिसाब से इन्फ्यूजन शुरू कर देंगे। और इंजेक्शन मिथाइल अर्गोमेट्रिन जिसे मेथर्जिन कहते हैं वो शुरू कर देंगे और हम एग्जामिन करेंगे प्लेसेंटा एक्सपेल्ड हुआ कि नहीं, जो एक्सपेल्ड प्लेसेंटा है उसको एग्जामिन करेंगे कि कहीं रिटेन तो नहीं रह गया कोई से प्लेसेंटा का पार्ट। आगे हम देखेंगे कि यदि इसके ऑक्सीटोसिन शुरू करने के बाद भी यूट्रस एटोनी में रहा तो हम एक्सप्लोर कर देंगे यूट्रस को, देखेंगे कहीं इंजरी तो नहीं है। आगे आएगा कि ब्लड ट्रांसफ्यूज़न, जो ब्लड आ चुका हो उसको ट्रांसफ्यूज़न शुरू कर देना है और ऑक्सीटोसिन ड्रिप तो हमारी कंटिन्यू रहेगी। अब तो भी यदि यूट्रस एटोनी में ही रहा तो हम शुरू कर देंगे कोई एक, जैसे 15 methyl P G F two alpha, misoprostol, carbetocin, ये लॉन्ग एक्टिंग ऑक्सीटोसिन है कार्बेटोसिन, या फिर हम इंजेक्शन ट्रेनेक्सेमिक एसिड का लगाएंगे, या फिर यदि जो यूट्रस की एटोनी, ये भी तो हो सकता है यूट्रस की एटोनी टोकोलाइटिक ड्रग की वजह से हो, तो इसलिए हम कैल्शियम ग्लूकोनेट देंगे, तो कैल्शियम ग्लूकोनेट देंगे यदि हमने टोकोलाइटिक एजेंट यूज़ किए हों तो। आगे अपना यूट्रस की यदि फिर भी एटोनी ठीक नहीं हुई तो हम यूट्राइन टेम्पोनाड का यूज़ करेंगे। इनमें से कोई भी मेथड मेथड यूज़ कर सकते हैं, जैसे बाय मेनु, जैसे बलून टेम्पोनाड को यूज़ करते हैं, या फिर हम पैकिंग कर देंगे, इंट्रा यूट्राइन टाइट पैकिंग कर देंगे, बलून टेम्पोनाड यूज़ कर सकते हैं। बलून टेम्पोनाड में तरह तरह के होते हैं, फोलिस कैथेटर होता है, कॉन्डम कैथेटर होता है, ये कैथेटर हम यूज़ करेंगे, कोई एक मेथड। आगे अभी भी यूट्रस एटोनी में रहा तो हम सर्जिकल मेथड को यूज़ करते हैं। सर्जिकल मेथड में बी लिंच कंप्रेशन यूज़ किया जाता है, इसमें मल्टीपल स्क्वायर सूचर लगाए जाते हैं। आगे अगर इनमें से कोई भी एक ऑप्शन है अपने पास, ये बी लिंच कंप्रेशन कर सकते हैं या फिर हम लाइगेशन कर सकते हैं। हम पहले यूट्राइन आर्टरी को लाइगेट करेंगे, इससे नहीं हुआ तो यूट्रो ओवेरियन एनास्टोमोसिस, उसके बाद anterior division of internal iliac artery का लाइगेशन करेंगे। अगर अपने और या फिर हम क्या कर सकते हैं, जो आर्टरी है उसका हम एम्बोलाइजेशन कर सकते हैं। इसके बाद भी कंट्रोल नहीं हुआ तो हिस्टेरेक्टोमी डेफिनेटिव ट्रीटमेंट है। तो हमने क्या देखा कि यूट्रस यदि एटोनी में रहा तो हम मसाज करेंगे, ऑक्सीटोसिन शुरू कर देंगे, एग्जामिन करेंगे प्लेसेंटा को, फिर भी ठीक नहीं हुआ तो एक्सप्लोरेट कर देंगे यूट्रस को, ब्लड ट्रांसफ्यूजन शुरू कर देंगे, ऑक्सीटोसिन देंगे, फिर भी यूट्रस एटोनी में रहा तो हमने यूज़ कर दिया five methyl fifteen P G F two alpha, misoprostol, carbetocin, injection tranexamic acid, calcium gluconate, फिर भी नहीं हुआ यूट्राइन टेम्पोनाड यूज़ करेंगे, बलून यूज़ कर लिया, पैकिंग कर दी, इससे नहीं हुआ तो सर्जिकल मेथड यूज़ करेंगे, जैसे कि बी लिंच कंप्रेशन, लाइगेशन कर दिया हमने यूट्राइन आर्टरी का, यूट्रोवेरियन आर्टरी का, anterior division of internal iliac, या फिर एम्बोलाइजेशन कर देंगे, नहीं हुआ तो हिस्टेरेक्टोमी। और हमें याद रखना है कि हर प्रोसीजर को अपने को बिल्कुल रिकॉर्ड करके रखना है। अच्छा, यूट्रस फ्लेवी था तो यूट्रस एटोनिक कोस हो सकता है। यदि यूट्रस उस समय रिजिड है तो क्या ट्रोमेटिक कोस हो सकता है। तो ट्रोमेटिक के लिए हम वो यूट्रस को एक्सप्लोर करेंगे, देखेंगे कहाँ ट्रोमा है और फिर हीमोस्टेसिस सूचर हम लगा देंगे जहाँ ब्लीडिंग साइट है वहाँ। तो ये हमने देख लिया है। और जो यदि उसको कोई ब्लड क्लोटिंग डिसऑर्डर है तो उस हिसाब से स्पेसिफिक ट्रीटमेंट करेंगे। तो ये हमने कंप्लीट करा पीपीएच का मैनेजमेंट। Thank you.